desh tv की Surkhiya में देखते हैं आज की देश विदेश की चर्चित खबरें। 17 अगस्त की सुर्खियों में पहले स्थान में है अरुण जेटली की हालत बेहद नाजुक। बीजेपी नेता और पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली की हालत काफ़ी नाजुक बनी हुई है। एम्स में डॉक्टर ने उनकी बिगड़ती हालत को देखते हुए वेंटिलेटर से हटाकर ईसीएमओ यानी एक्स्ट्रा कॉर्पोरियल मेम्ब्रेन ऑक्सीजनेशन पर शिफ्ट किया है। डॉक्टर लगातार उनकी सेहत पर नज़र बनाए हुए हैं। अरुण जेटली का हालचाल जानने के लिए पिछले दो दिन से एम्स में नेताओं का तांता लगा हुआ है। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृहमंत्री समेत भाजपा के वरिष्ठ पदाधिकारी भी जेटली की सेहत के बारे में जानकारी लेने एम्स पहुंचे थे। आज की सुर्खियों में दूसरे स्थान में है जम्मू कश्मीर के नेताओं की नज़रबंदी पर चिदम्बरम के सवाल। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाए जाने के बाद से कांग्रेस नेताओं की ओर से लगातार तीखी प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। अब कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और मनमोहन सरकार में वित्त मंत्री रहे पी चिदम्बरम ने कोर्ट के द्वारा एक्शन लेने की बात कही है। वहीं उन्होंने जम्मू कश्मीर कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष गुलाम अहमद मीर की नज़रबंदी पर भी सवाल उठाए हैं। उन्होंने जम्मू कश्मीर के मसले पर सरकार की नीतियों को लेकर भी सवाल उठाए। चिदम्बरम ने कहा कि सरकार को नागरिकों की स्वतंत्रता बाधित करने का कोई अधिकार नहीं है। यह संविधान के अनुच्छेद 21 का उल्लंघन है। आज के सुर्खियों में तीसरे स्थान में है देश के कई राज्यों में बाढ़ का कहर। बाढ़ की वजह से देश का एक बहुत बड़ा हिस्सा बुरी तरह से प्रभावित हो गया है। दक्षिण भारत के केरल और कर्नाटक, पश्चिम भारत के महाराष्ट्र, मध्य भारत की बाढ़ ने ढाई सौ से ज़्यादा लोगों की जान ले ली है। करीब 50 लोग अब भी लापता हैं। बाढ़ से निपटने सैकड़ों राहत शिविर बनाए गए हैं, जिसमें लाखों लोगों को शरण दी गई है। बाढ़ से लाखों एकड़ में फैली फसल भी तबाह हो गई है। कर्नाटक के कुछ जिलों में अब भी हालत बदतर है। बाढ़ की वजह से इन राज्यों के कई गांव पूरी तरह से मुख्य धारा से कट गए हैं। आज की सुर्खियों में चौथे स्थान में है पठानकोट में रेड अलर्ट। पंजाब के पठानकोट में हाई अलर्ट घोषित किया गया है। सुरक्षा एजेंसियों से मिल रहे इनपुट के चलते पंजाब पुलिस ने यह कदम उठाया है। अलर्ट के चलते पठानकोट को पूरी तरह से सील कर दिया गया है। पुलिस ने अलग अलग 40 जगहों पर नाके लगाकर हर एक गाड़ी की बारीकी से जांच की जा रही है। सभी सुरक्षा प्रतिष्ठानों की सुरक्षा बढ़ा दी गई है और नाके भी बढ़ा दिए गए हैं। इस दौरान सुरक्षा एजेंसियों ने हाईवे और बॉर्डर पर लगे इलाकों में खास सतर्कता बरतने की सलाह दी है। आज के सुर्खियों में पांचवें स्थान में है रेल मंत्री पीयूष गोयल की सौगात। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने ट्रेन यात्रियों को बड़ी सौगात देने की घोषणा की है। भारत के सबसे व्यस्ततम रूट में से एक दिल्ली हावड़ा के बीच में नया रेल मार्ग बनाया जाएगा। इस पर ट्रेन 160 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ेगी। इससे फायदा ये होगा कि अब दिल्ली से कोलकाता तक का सफ़र सिर्फ 12 घंटे में तय होगा। यह रेल लाइन दिल्ली, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड के लिए वरदान साबित होगा।
आज की सुर्खियों में छठवें स्थान पर है पश्चिम बंगाल में भारी बारिश के चलते एयरपोर्ट बाधित। पश्चिम बंगाल में पिछले 48 घंटे से हो रही मूसलाधार बारिश के चलते चार लोगों की मौत हो गई, जबकि चार बांग्लादेशी नागरिकों समेत 19 लोग घायल हो गए हैं। बारिश के कारण सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर पानी भर गया है। भारी बारिश के साथ तेज हवाएं चलने के कारण कई उड़ानों को रोक दिया गया है। पिछले दो दिनों से हो रही बारिश के कारण शहर की सड़कों पर भी पानी भर चुका है, जिसके कारण जगह-जगह जाम की समस्या बनी हुई है। आज की सुर्खियों में सातवें स्थान पर है अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए मिलेगा राहत पैकेज। देश की अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण राहत पैकेज देगी, लेकिन उन्होंने इसकी समय सीमा के बारे में जानकारी देने से इनकार कर दिया है। उन्होंने मीडिया से चर्चा के दौरान कहा कि उनकी प्रधानमंत्री के साथ बैठक हुई थी और वे फिर मिलेंगे। फिलहाल आगे का रोड मैप या पैकेज के बारे में बात करने का यह सही समय नहीं है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री कार्यालय और मंत्रालयों से चर्चा चल रही है, सही समय आने पर इसकी घोषणा की जाएगी। आज की सुर्खियों में आठवें स्थान पर है श्रीनगर में शुरू हो गई लैंडलाइन सेवा। जम्मू और कश्मीर में शनिवार से फ़ोन सेवाएं शुरू हो गई हैं। जम्मू में जहां 2G speed के साथ इंटरनेट सेवा शुरू हो गई, तो वहीं कश्मीर के श्रीनगर के राजबाग क्षेत्र में लैंडलाइन सेवा भी शुरू कर दी गई है। हालांकि कश्मीर में इंटरनेट सेवा बहाल होने में अभी और वक्त लग सकता है। जम्मू के अलावा सांबा, कठुआ, उधमपुर में 2G speed के साथ इंटरनेट सेवाएं शुरू की गई हैं। राजौरी क्षेत्र में प्रतिबंधों में ढील दी गई है। राजौरी में धारा 144 के तहत रात 9 बजे से सुबह 5 बजे तक यह सीमित रहेगा। आज की सुर्खियों में नौवें स्थान में है पाकिस्तान में भारतीय फिल्म पर प्रतिबंध। जम्मू कश्मीर से मोदी सरकार के आर्टिकल 370 हटाने के बाद से ही पाकिस्तान की इमरान सरकार बौखलाई हुई है। ट्रेन बस सर्विस बंद करने, एक्टर और उनकी फिल्में बैन करने के बाद अब इमरान ने एक नया फरमान जारी कर दिया है। इस बार पाकिस्तान सरकार ने देश में भारतीय फिल्मों की सीडी की बिक्री के खिलाफ मुहिम शुरू की है। मीडिया रिपोर्ट में इमरान खान के विशेष सलाहकार फिरदौस आशिक अवान ने बताया कि हमने भारतीय विज्ञापनों पर प्रतिबंध लगा दिया है और भारतीय फिल्में जब्त करने के लिए सीडी की दुकानों के खिलाफ मुहिम शुरू की गई है। आज की सुर्खियों में दसवें स्थान में है रवि शास्त्री फिर बने टीम इंडिया के हेड कोच। लंबे इंतजार के बाद आखिरकार भारतीय क्रिकेट टीम के नए हेड कोच के नाम का ऐलान कर दिया गया है। कपिल देव की अगुवाई वाली क्रिकेट सलाहकार समिति ने टीम इंडिया के मौजूदा कोच रवि शास्त्री को ही बतौर कोच बरकरार रखा हुआ है। रवि शास्त्री को अगले दो सालों के लिए टीम इंडिया का कोच चुना गया है। कपिल देव ने बताया कि कोच के दावेदारों के बीच कड़ी टक्कर रही। माइक हैसन दूसरे और टॉम मूडी तीसरे नंबर पर रहे हैं। रॉबिन सिंह और लालचंद राजपूत भी हेड कोच के रेस में थे, लेकिन बाजी रवि शास्त्री ने ही मारी।
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। Desh TV, we report, you decide.